Hello friends, welcome to exam tracker YouTube channel. Aaj ham is video में मध्यकालीन इतिहास से कुल टॉप 50 क्वेश्चन का video लेकर आए हैं, जो कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी fayademand sabit hone wala है। दोस्तों, आप चाहे जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आपके एग्जाम में मध्यकालीन इतिहास से क्वेश्चन पूछा गया तो इस video से क्वेश्चन अवश्य देखने को मिला गया, क्योंकि दोस्तों इस video में वही क्वेश्चन रखे गए हैं जो सबसे अधिक बार रिपीट हुए हैं प्रीवियस ईयर एग्जामों में, इसलिए पूरा video एक बार जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हुए हम लोग आज का video स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो शिवाजी के जो आध्यात्मिक गुरु थे वो थे दादा कोंडदेव। दादा कोंडदेव। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु दादा कोंडदेव थे। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि शिवाजी का राज्याभिषेक किसने कराया था, तो कराया था रामदास ने। किसने? रामदास ने। यह वाराणसी के रहने वाले थे, ठीक है, यह वाराणसी के आचार्य थे जो शिवाजी का राज्याभिषेक कराए थे। लेकिन उनके आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो दादा कोंडदेव थे, ठीक है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ताजमहल, ताजमहल का मुख्य स्थापत्यकार कौन था? तो ताजमहल का जो मुख्य स्थापत्यकार था वो था उस्ताद अहमद लाहौरी। उस्ताद अहमद लाहौरी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कौन सा आक्रमणकारी तख्ते ताउस, तख्ते ताउस को भारत से लूटकर ईरान ले गया था? तो ले गया था नादिर शाह। कौन? नादिर शाह। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, नादिर शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो शिवनेरी दुर्ग में। कहाँ पर? शिवनेरी दुर्ग में शिवाजी का जन्म हुआ था, ठीक है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, अकबर ने दीन ए इलाही, दीन ए इलाही का प्रचलन कब शुरू किया था? तो किया था पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। कब? पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में अकबर ने दीन ए इलाही का प्रचलन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बीरबल के बचपन का नाम क्या था? तो बीरबल के बचपन का नाम था महेश दास। क्या नाम था? महेश दास। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। दोस्तों एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस मुगल बादशाह के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णयुग युग कहा जाता है? तो स्वर्ण युग कहा जाता है शाहजहां के। शाहजहां के शासनकाल को मुगल बादशाह के स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ स्थित थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो है यह था, इसकी राजधानी थी लाहौर में। कहाँ पर? लाहौर में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा, लाहौर में इसकी राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, तुगलकनामा के रचनाकार कौन थे? तो तुगलकनामा के रचनाकार थे अमीर खुसरो। कौन थे? अमीर खुसरो। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी के माता का नाम क्या था? तो शिवाजी के माता का नाम था जीजाबाई। क्या नाम था? जीजाबाई। और उनके अगर पिताजी का नाम पूछा जाए तो शाहजी भोसले, शाहजी भोसले शिवाजी के पिताजी का नाम था, माता का नाम जीजाबाई था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, तानसेन का मूल नाम क्या था? तो तानसेन का जो मूल नाम था वो था रामतनु पांडे। क्या नाम था? रामतनु पांडे। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, रामतनु पांडे का मूल नाम तानसेन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, शिवाजी का राज्याभिषेक किसने करवाया था? तो जैसा कि मैं बताया हूँ, रामदास ने, गुरु रामदास ने शिवाजी का राज्याभिषेक कराया था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, मोहम्मद गोरी ने किसको अपना प्रथम अक्ता, प्रथम अक्ता प्रदान किया था? तो किया था कुतुबुद्दीन ऐबक को। किसको? कुतुबुद्दीन ऐबक को। यह मोहम्मद गोरी का गुलाम था, ठीक है, जिसको अपना पूरा राज्य दिल्ली का सौंप करके वह चला गया था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? तो तानसेन का मकबरा है ग्वालियर में। कहाँ पर? ग्वालियर में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह था वो था मोहम्मद शाह। कौन था? मोहम्मद शाह। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, जहांगीर, जहांगीर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो जहांगीर का मकबरा स्थित है शाहदरा में। कहाँ पर? शाहदरा में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, शाहदरा में जहांगीर का मकबरा स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, तैमूर लंग, तैमूर लंग ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया? तो किया था तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। कब? तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट्टीन है, शिवाजी के संरक्षक कौन थे? तो शिवाजी के संरक्षक जो थे वो थे दादा कोंडदेव। कौन थे? दादा कोंडदेव। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, जिंदा पीर, जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो जिंदा पीर औरंगजेब को कहा जाता है। किसको? औरंगजेब को, मुगल जो शासक था औरंगजेब, जिसको जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी का साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी थी वो था रायगढ़ में। कहाँ पर? रायगढ़ में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, रायगढ़। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह को साहेब बेखबर, साहेब बेखबर के नाम से जाना जाता है? तो बहादुर शाह प्रथम को। किसको? बहादुर शाह प्रथम को साहेब बेखबर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, यह औरंगजेब के बाद राजगद्दी पर बैठा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह को रंगीला बादशाह के नाम से जाना जाता है? तो रंगीला बादशाह मोहम्मद शाह को ही रंगीला बादशाह के नाम से जाना जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 23 है, अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किसके शासनकाल में थी? तो अष्ट प्रधान मंत्री परिषद जो थी ये थी शिवाजी के शासनकाल में। कब? शिवाजी के शासनकाल में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुमताज महल का मूल नाम क्या था? तो मुमताज महल ये जो थी इनकी मूल नाम था अर्जुमंद बानो बेगम, अर्जुमंद बानो बेगम। ठीक है, मुमताज महल का मूल नाम अर्जुमंद बानो बेगम है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जामों में पूछा गया है, इसको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, जयपुर शहर, जयपुर शहर की स्थापना किसने करवाया था? तो सवाई जय सिंह ने। किसने? सवाई जय सिंह ने जयपुर शहर का स्थापना करवाया था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पानीपत की तृतीय युद्ध के समय पेशवा कौन था? तो बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव जो है पानीपत के तृतीय विश्व तृतीय युद्ध में पेशवा था। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजा सवाई जयसिंह ने जंतर मंतर की स्थापना कितने स्थानों पर करवाया? तो राजा जो है सवाई जयसिंह जो थे यह जंतर मंतर पांच स्थानों पर कराए थे। कहाँ पर? पांच स्थानों पर। उन स्थानों का नाम याद रखिएगा, जयपुर, उज्जैन, दिल्ली, मथुरा और वाराणसी। इन पांच स्थानों पर जंतर मंतर का स्थापना करवाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 28 है, लंपट मूर्ख के नाम से किसे जाना जाता है? तो लंपट मूर्ख ये जाना जाता है जहांदार शाह को। किसको? जहांदार शाह को लंपट मूर्ख के नाम से भी जाना जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29 है, शिवाजी के पिता का नाम क्या था? जैसा कि मैं बताया हूँ, शाहजी भोसले। शाहजी भोसले शिवाजी के पिताजी का नाम था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 30 है, आगरा के किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो करवाया था शाहजहां ने। किसने? शाहजहां ने। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, शाहजहां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 31 है, द्वितीय ताजमहल के रूप में किसे जाना जाता है? तो द्वितीय ताजमहल के रूप में जाना जाता है बीबी का मकबरा को। किसको? बीबी के मकबरा को। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 32 है, पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था? तो पक्षियों का जो सबसे बड़ा चित्रकार था वह था उस्ताद मंसूर। कौन था? उस्ताद मंसूर। इसको आपको याद रखना है, पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार इसको माना जाता था। या किसके दरबार में था? तो जहांगीर के। किसके? जहांगीर के दरबार में था। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अकबरनामा के रचनाकार कौन थे? तो अकबरनामा के रचनाकार थे अबुल फजल। कौन थे? अबुल फजल। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 34 है, दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद, मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो कराया था औरंगजेब ने। किसने? औरंगजेब ने। इसको आपको याद रखना है। आगरा के किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहां ने। लेकिन दिल्ली के लाल किले में तो औरंगजेब ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, नवरोज त्यौहार, नवरोज त्यौहार पर प्रतिबंध किसने लगवाया था? तो नवरोज त्यौहार पर प्रतिबंध लगवाया था औरंगजेब ने। किसने? औरंगजेब ने। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह जफर द्वितीय, ठीक है, इसकी मृत्यु हुई थी रंगून जेल में। ठीक है, कहाँ पर? रंगून जेल ने में अंग्रेजों ने, ध्यान दीजिएगा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद इसको अरेस्ट करके, ठीक है, बहादुर शाह जफर को रंगून जेल में रखा था, वहीं पर इनकी मृत्यु हो गई। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, मुगल काल की राज की भाषा क्या थी? तो मुगल काल की राजकीय भाषा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है एग्जाम में। तो फारसी भाषा था। क्या था? फारसी। मुगल काल में जो है कि राजकीय भाषा कौन था? तो फारसी था। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, किस मुगल बादशाह को घृणित कायर कहा जाता है? तो कहा जाता है फर्रुख सियर को। किसको? फर्रुख सियर को घृणित कायर के नाम से भी जाना जाता है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, नादिर शाह किस समय दिल्ली पर आक्रमण किया था? तो नादिर शाह दिल्ली पर आक्रमण किया था मोहम्मद शाह के शासनकाल में। कब? मोहम्मद शाह के शासनकाल में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा, मोहम्मद शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, शिवाजी का अंतिम आक्रमण किस पर था? तो शिवाजी ने अंतिम आक्रमण किया था कर्नाटक पर। किस पर? कर्नाटक पर। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा, कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेनालीराम, तेनाली राम किसके दरबार में रहते थे? तो रहते थे कृष्णदेव राय के। किसके? कृष्णदेव राय के में ही दरबार में ही तेनालीराम रहते थे। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? तो हुमायूं का मकबरा जो है दिल्ली में है। कहाँ पर? दिल्ली में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत के द्वितीय युद्ध में अकबर ने किसे पराजित किया? तो पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छप्पन में, काफ़ी बार पूछा गया है एग्जामों में। ठीक है, इसको आपको डेट भी याद रखना है। तो अकबर ने किसको पराजित किया था? तो हेमू को। किसको? हेमू को। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो हुमायूं नामा की रचना की थी गुलबदन बेगम ने। किसने? गुलबदन बेगम ने। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा, गुलबदन बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह, शेरशाह का बचपन का नाम क्या था? तो शेरशाह, ठीक है, शेरशाह के बचपन का नाम था फरीद खां। क्या था? फरीद खां। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको याद रखना है आपको। जैन उल आबदीन, जैन उल आबदीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। ठीक है, इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा, जैन उल आबदीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का राजकवि कौन था? तो अकबर का जो राजकवि था वो था फैजी। कौन था? फैजी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो तुलसीदास जो थे वो थे अकबर के समकालीन। किसके? अकबर के समकालीन। इसको आपको याद रखना है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका ए से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 49 है, बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी थी? तो बाबर ने अपनी आत्मकथा लिखी थी तुर्की में। किसमें? तुर्की में। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 है, बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया था। तो बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया था अब्दुल रहीम खान खाना ने। किसने? अब्दुल रहीम खान खाना ने। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा। दोस्तों इसमें हमने टोटल 50 क्वेश्चन रखे थे मध्यकालीन इतिहास से। आपको यह वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। साथ में इसी तरह के इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो पाने के लिए exam tracker चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे ही बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे फिर नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching this video.